Dosto, आज के Is Video Me मैं बात करूंगा कि किस तरह से अगर आपने पहले से मान लो KYC जो है अपनी करवा रखी है तो आप उस KYC को जो है किस तरह से ऑनलाइन घर बैठे ही अपने मोबाइल या लैपटॉप के द्वारा चेक कर सकते हो। दोस्तों, आपके पास जो है कई कई बार कस्टमर केयर से फ़ोन भी आता होगा, सर आपकी KYC अपडेट नहीं है, ये करवा लो वो करवा लो। तो दोस्तों, आपको इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको सबसे पहले जैसे मैं प्रोसीजर बताऊँ, प्रोसीजर को फॉलो करते हुए आपके अपनी KYC के स्टेटस को जो है एक बार चेक कर लेना है। और जो है ये कॉल वगैरह आते हैं ये फ्रॉड भी हो सकते हैं, तो आपको जो है फ्रॉड कॉलों से हमेशा बचना है और KYC Status को एक बार चेक करके आपको कंफर्म कर लेना है कि मेरी KYC जो है किस में रजिस्टर्ड है, एक्टिव है या इनएक्टिव है, वो आपको उसमें पूरा का पूरा जो है शो हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप भी अपनी KYC Status को ऑनलाइन चेक करना चाहते हो तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो में बताए हुए प्रोसीजर को फॉलो करते हुए आप भी इजीली जो है अपनी KYC के स्टेटस को जो है चेक करें। तो इसके लिए आप बने रहिए आपके अपने यूट्यूब चैनल Tech Yadav के साथ। अगर आपकी KYC NSE में है यानी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में अगर आपने अपनी KYC को कर रखा है तो आप नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की KYC को किस तरह से ऑनलाइन चेक कर सकते हो। इसके लिए सबसे पहले आप जो भी ब्राउज़र यूज करते हो ब्राउज़र को आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ब्राउज़र के सर्च बॉक्स में जाके आपको टाइप करना है NSEKRA और इसको जो है आपको ओपन कर लेना है। जैसे ही मैं ओपन करूंगा, ओपन करते ही इस तरह का एक पेज खुल के शो आ जाएगा और जिस तरह से मैंने एरो मार्क जहां पर शो कर रखा है NSEKRA, इस तरह का ऑप्शन आपके सामने भी शो होगा और आपको NSEKRA के सामने जो है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही हम क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आपके सामने जो है इस तरह का पेज आपके सामने खुल के शो हो जाएगा और आप जो देख सकते हो कि KYC इंक्वायरी, तो इसमें सेलेक्ट KYC, तो सेलेक्ट KYC में इंडिविजुअल और नॉन इंडिविजुअल, तो इसमें आपको इंडिविजुअल टाइप कर लेना है। इसके बाद में जो आपका पेन नंबर है वो पेन नंबर आपको एंटर करना है और नीचे जो कैप्चा दिया हुआ है वो कैप्चा डाल के और जो सर्च का ऑप्शन है सर्च वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ये प्रोसेस करोगे आप देख सकते हो इस तरह से आपके सामने पेज जो है शो हो जाएगा। अभी इसमें सबसे पहले आपका पेन शो कर देगा, इसके बाद में KRA नाम, तो मेरी जो KYC है वो CVL में है। इस तरह से आप जो है NSE में अपनी KYC के स्टेटस को ऑनलाइन चेक कर सकते हो। अगर दोस्तों आपकी KYC CAMS में है यानी कंप्यूटर एंड जो मैनेजमेंट, अगर आपकी KYC इसमें है तो इसके लिए वही सेम प्रोसीजर, आपको सबसे पहले आपका सर्च बॉक्स ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद सर्च बॉक्स में जाके आप उसको कैम्स KRA जो है कैम्स KRA लॉगिन करके सर्च बॉक्स में टाइप करके इसको सर्च कर लेना है। जैसे ही आप इसको सर्च करोगे, सर्च करते ही इसका जो वेबसाइट का जो है होम पेज खुल के शो हो जाएगा और इसमें जो सबसे ऊपर यानी सबसे फर्स्ट में जो लिंक दिया हुआ है कैम्स KRA का, इसी लिंक के ऊपर आपको क्लिक कर देना है।
से ही आप लिंक के ऊपर फर्स्ट वाले पर क्लिक करते हो, इस तरह का जो है ऑप्शन आपके सामने खुल के शो हो जाएगा। अभी इसमें आपको जो है एक KYC इंक्वायरी का जो ऑप्शन मिल जाएगा। आप देख सकते हो कि माई KYC Status, इसमें आपको पेन नंबर डालना है और I am not a robot का जो चेक बॉक्स है इसके ऊपर आपको क्लिक करके और नीचे जो सबमिट है इसके ऊपर सबमिट कर देना है, तो आपकी जो KYC का जो स्टेटस है वो आपको शो हो जाएगा। इस तरह से आपको जो है KYC का स्टेटस शो कर देगा। कैम्स में आपको आपका नाम, पेन नंबर, KYC आपकी किस में है, जैसे मेरी तो KYC CDSL में है इसलिए CDSL ही हर में शो करेगा, परंतु अगर आपकी KYC CAMS में है तो इस तरह से इसमें आपको शो कर देगी। तो इस तरह से आप कैम्स की वेबसाइट को ओपन करके और अपनी KYC के ऑनलाइन स्टेटस को बड़ी ही आसानी से चेक कर सकते हो। अगर दोस्तों आपने अपनी KYC जो है कार्वी डाटा मैनेजमेंट सर्विस, यानी आपने अपनी KYC अगर कार्वी में कर रखी है तो कार्वी की KYC के ऑनलाइन स्टेटस को चेक करने के लिए आपको फ़ोन या फिर लैपटॉप जो भी हो उसका सर्च बॉक्स को ओपन करना है और इसके सर्च बॉक्स में आपको टाइप कर देना है कार्वी KRA लॉगिन। जैसे ही आप कार्वी KRA लॉगिन करके और इसको सर्च करो, करोगे, सर्च करते ही इस तरह का जो है इसका जो वेबसाइट है इसका खुल के जो होम पेज आपके सामने शो हो जाएगा, जहां पर मैंने एरो मार्क कर रखा है कार्वी KRA, इस ऑप्शन को फर्स्ट वाले ऑप्शन को ही आपको क्लिक करना है। जैसे ही मैं पेज को उसको फर्स्ट वाले लिंक को कार्वी KRA को क्लिक करूंगा, इस तरह से जो है कार्वी की जो वेबसाइट है वो खुल के मेरे सामने शो हो जाएगी। अभी आपको इस पेज को ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है और इसमें आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा KYC इंक्वायरी क्लिक here, यानी KYC की इंक्वायरी करने के लिए आप यहाँ पर क्लिक करें। तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में आपको वही अपना पेन नंबर डाल के और आप अपनी कार्वी की जो KYC है उसका आप जो है ऑनलाइन स्टेटस चेक कर सकते हो। तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, आपको अपना पेन नंबर डालना है और नीचे जो चरेक्टर दिया हुआ है वो चरेक्टर वाले बॉक्स में डाल के और आपको जो सर्च नाउ का ऑप्शन है सर्च नाउ वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। आपकी जो KYC का स्टेटस है वो आपको शो कर देगा। तो जैसे ही आप सर्च करोगे इस तरह से जो है आपकी जो है KYC का स्टेटस आपको शो कर देगा। तो दोस्तों मेरी तो KYC जो है CDSL में है इसलिए हर एक जगह CDSL ही शो करेगा, परंतु अगर आपकी KYC कहीं भी है तो आपको आप चेक कर सकते हो और इस तरह से अपनी स्टेटस का KYC का पता भी कर सकते हो। तो आपकी आपने KYC जो है NSDL में कर रखी है तो NSDL वाली KYC को चेक करने के लिए वही आप जो ब्राउज़र यूज करते हो उसमें आपको जाना है और जो इसकी जो जो है आपको ओपन कर लेना है NSDL KRA जो सर्च बॉक्स में लिख के आपको इसमें सर्च कर लेना है। तो जैसे ही मैं सर्च बॉक्स में लिख के ये सर्च करूंगा, इस तरह का पेज आपके सामने खुल के शो हो जाएगा, जहां पर मैंने एरो मार्क कर रखा है KYC इंक्वायरी, इस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपको जो है आपका जो पेन नंबर है वो एंटर करना है और जो कैप्चा दिया हुआ है वो कैप्चा आपको डाल के और जो सर्च बॉक्स सर्च दिया हुआ है सर्च वाले ऑप्शन पे जाके आपको ये सर्च कर लेना है। तो आपका जो KYC का स्टेटस है वो आपको शो कर देगा। इस तरह से जो है आपको अब KYC का स्टेटस जो है ऑनलाइन शो हो जाएगा। तो मेरी तो KYC जो है CVL में है, इसलिए CVL शो कर रहा है CVL, परंतु आपकी अगर NSDL में है तो आपको जो है NSDL show कर देगा। आपने KYC कब की है वो पूरी चीज़ इसमें शो हो जाएगी। तो इस तरह से NSDL में जाके आप अपनी KYC के ऑनलाइन स्टेटस को बड़ी ही आसानी से चेक कर सकते हो। अगर दोस्तों आपकी KYC CVL यानी CDSL venture limited में है तो उसका KYC का ऑनलाइन स्टेटस चेक करने के लिए वही सेम प्रोसीजर है कि आपको सबसे पहले जो है जो ब्राउज़र आप यूज करते हो सर्च बॉक्स को ओपन करना है। सर्च बॉक्स में CVL KRA करके आपको टाइप कर देना है। जैसे ही आप ये टाइप करोगे इस तरह का जो है इसकी वेबसाइट का जो होम पेज आपके सामने खुल के शो हो जाएगा। अभी हमारे को KYC चेक करना है तो जहां पर जो फर्स्ट में ऑप्शन दिया हुआ है CVL KRA, इसके फर्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर ही आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे, क्लिक करते ही इस तरह का पेज जो है खुल के शो हो जाएगा। अभी जहां पर मैंने सर्किल कर रखा है KYC इंक्वायरी, KYC इस इंक्वायरी वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको पेन नंबर और वो डाल के आप अपनी KYC का जो है ऑनलाइन स्टेटस को जो है बड़ी ही आसानी से चेक कर सकते हो। तो मेरी KYC इसी में है, तो मैंने अपना पिन नंबर या फिर आप अप्लीकेंट नाम, डेट ऑफ बर्थ ये डाल के भी आप जो है KYC के स्टेटस को चेक कर सकते हो। तो मैंने जो है पिन नंबर डाल दिया है और नीचे फिर इसको पेज को ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है और जो है सर्च करके आप देख सकते हो कि मेरी KYC किस में है। तो मेरी KYC जो है CDSL venture limited में ही है, तो मेरी KYC status शो कर दिया है, स्टेटस डेट, KYC डेट। आप इस तरह से बड़ी ही आसानी से अपनी KYC के ऑनलाइन स्टेटस को जो है चेक कर सकते हो।
दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें व मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video again. Thank.